हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ करंट अफेयर्स की रिवीजन सीरीज़ को डिस्कस करने वाली हूँ। चलिए शुरू करते हैं। Where Jukaru festival is celebrated, Jukaru महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है पांगी वैली में, ठीक है। और इसको कौन मनाते हैं? पंगवाल कम्युनिटी के लोग। ये जो जुकारू फेस्टिवल है ये क्या है? एक प्रॉस्परस कल्चर को शो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under which scheme free meters are install in Himachal Pradesh? किस योजना के तहत में हिमाचल प्रदेश में मुफ्त मीटर लगाए जा रहे हैं? तो इसका राइट आंसर है मुख्यमंत्री रोशनी योजना, जिसके अंतर्गत क्या है, बिल्कुल फ्री में जो है वो मीटर लगाए जाएंगे, कोई भी खर्चा इसमें। अगला क्वेश्चन है, which state is the first to approve drone policy? Drone नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो कौन बन गया है? हिमाचल प्रदेश। और इसके साथ ही हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा के शाहपुर में जो है ड्रोन प्रशिक्षण स्कूल को भी खोला गया है और एक योजना को शुरू किया गया है हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा, जिसका नाम है गरुड़ योजना। Under which scheme Rampur heliport was built? Rampur heliport किस योजना के अंतर्गत बनाया जा रहा है? तो उड़ान योजना। उड़ान योजना क्या है? उड़े देश का हर एक नागरिक, जिसके तहत संजौली, बद्दी और मंडी के कांगनीधार में भी हेलीपोर्ट जो है वो बनाए जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, which two person were selected from Himachal for Padmashri award? Padmashri सम्मान के लिए हिमाचल से किन दो व्यक्तियों का चयन हुआ है? तो पहले हैं विद्यानंद सरैक जी और दूसरी हैं ललिता वकील। जो विद्यानंद सरैक हैं ये सिरमौर जिला से संबंध रखते हैं और इन्हें पहाड़ी संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए जो है इनका चयन हुआ है। इनको 2017 में भी राष्ट्रपति अवार्ड से नवाजा गया है। और ललिता वकील जी चंबा से संबंध रखती हैं, इन्होंने चंबा रुमाल को देश विदेश में पहचान दिलाई है, इसीलिए इनको पद्मश्री सम्मान के लिए चयन इनका हुआ है। पहले भी इनको भी 3 बार राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। Which state has become the first for organised cultivation of cinnamon? दालचीनी की संगठित खेती के लिए कौन पहला राज्य बना है? तो हिमाचल प्रदेश बन गया है पहला राज्य दालचीनी की संगठित खेती के लिए, ठीक है। और अगर ऐसा पूछा जाए कि किस जिले में शुरू किया गया है तो वो है ऊना जिला। Next question is, who was given the prime minister's child award? प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया है श्रेया को, जो कि संबंध रखती हैं सुंदरनगर मंडी डिस्ट्रिक्ट से। और इन्हें किस लिए दिया गया है ये अवार्ड? खेल में उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए। Where will the pharma park be built at a cost of rupees seven fifty crore? 750 crore रुपए की लागत से फार्मा पार्क किस जगह बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा नालागढ़ में, ठीक है। इसके लिए हिमाचल सरकार और Messrs Jegs pharma private limited ने जो है समझौता ज्ञापन साइन किया है। Which scheme has been started to provide health facilities to people of remote areas? दूर दराज के क्षेत्रों के लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? तो है chief minister mobile clinic scheme, ठीक है। मुख्यमंत्री मोबाइल क्लिनिक योजना है जिसमें कि जो भी नॉर्मल बीमारी से ग्रसित लोग हैं जो कि दूर दराज क्षेत्रों में रहते हैं उनके लिए एक तरह की चलती फिरती ये क्या है, क्लिनिक है, जिसमें कि सारे उपकरण जो है वो प्रेजेंट हैं जो कि मेडिकल स्टाफ को फर्स्ट एड के लिए चाहिए होते हैं। Next question is, when was मुख्यमंत्री चिकित्सा सहायता कोष योजना स्टार्टेड? मुख्यमंत्री चिकित्सा सहायता कोष योजना कब शुरू हुई थी? तो ये हुई थी अक्टूबर 2018 में। तो इस चिकित्सा सहायता योजना में क्या किया जाता है, जो भी गंभीर बीमारी से पीड़ित जो लोग होते हैं उनको जो होती है सहायता कोष से जो होती है सहायता प्रदान की जाती है, ठीक है।
Which community of Himachal Pradesh has been conferred ST status recently? Himachal Pradesh के कौन से समुदाय को हाल ही में एसटी का दर्जा दिया गया है? तो वह Hati community. Where is the second university of Himachal Pradesh open? Himachal Pradesh का दूसरा विश्वविद्यालय कहाँ खोला गया है? तो ये खोला गया मंडी, जिसका नाम है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी। 1 अप्रैल 2022 को मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी के द्वारा जो है इसका लोकार्पण किया गया था। इसमें जो है 5 जिले के कॉलेजेस इंक्लूड किए जाएंगे, चाहे वो गवर्नमेंट है चाहे वो प्राइवेट है, Kangra, Chamba, Kullu, Lahaul Spiti and Mandi. Where will the second flower market of Himachal Pradesh be built? Himachal Pradesh की दूसरी फूल मंडी कहाँ बनाई जाएगी? तो ये बनाई जाएगी ऊना जिला में। और जो फर्स्ट, अ, फ्लावर मार्केट है वो कहाँ है? परवाणु में। How many district of Himachal Pradesh have been included in Ayushman Bharat scheme? Himachal Pradesh के कितने जिलों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा 8। Which fair celebrated in Chamba district has been declared as international fair? Chamba जिले में मनाए जाने वाले किस मेले को अंतर्राष्ट्रीय मेला घोषित किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा मिंजर फेयर। अगला क्वेश्चन है, HIMACHAL के किस जिले में एशियन राफ्टिंग चैंपियनशिप को पहली बार आयोजित किया जा रहा है? In which district of Himachal the Asian rafting championship is being organised for the first time? तो इसका राइट आंसर है कुल्लू। ठीक है, 16 से 25 सितंबर को जो है ये आयोजित किया गया था और इसमें एशियन देशों की बहुत सी टीमों ने भाग लिया था HIMACHAL के साथ साथ। अगला क्वेश्चन है, which district of Himachal Pradesh has been given silver medal for eradication of tuberculosis? Himachal Pradesh के किस जिले को क्षय रोग उन्मूलन के लिए सिल्वर मेडल दिया गया है? ठीक है, टीबी के लिए जो है उसके उन्मूलन के लिए सिल्वर मेडल किसे मिला है? डिस्ट्रिक्ट मंडी को। Hikkim, where the first letter box like post office has been built, is in which district of Himachal? ठीक है, हिक्किम जहां पर पहला पत्र पेटी की तरह दिखने वाला डाकघर बनाया गया है वो HIMACHAL के कौन से जिले में है? तो इसका राइट आंसर होगा लाहौल स्पीति में। Who has become the new chief justice of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर होगा जस्टिस अहमद सैयद। जस्टिस अहमद सैयद क्या बने हैं? HIMACHAL Pradesh के नए चीफ जस्टिस बने हैं। From which class will the Bhagavad Gita be included in the curriculum in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में भागवत गीता को किस कक्षा से पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा? तो नाइन टू ट्वेल्व तक जो है भागवत गीता को इंक्लूड किया जाएगा करिकुलम में। Who has been made the second police district of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh का दूसरा पुलिस जिला किसे बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर है नूरपुर। नूरपुर को HIMACHAL का दूसरा पुलिस जिला बनाया गया है। Where is the first science centre of Himachal Pradesh established? Himachal Pradesh का पहला विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा पालमपुर। पालमपुर में HIMACHAL का पहला विज्ञान केंद्र स्थापित किया गया है। Where has the first drone flying training school of Himachal been opened? Himachal का पहला ड्रोन फ्लाइंग ट्रेनिंग स्कूल कहाँ पर खोला गया है? तो इसका राइट आंसर है कांगड़ा के शाहपुर में। किस जिले के स्थानीय अस्पताल को हाल ही में कायाकल्प अवार्ड मिला है? Which district local hospital has recently received Kayakalp award 2021? तो इसका राइट आंसर है कुल्लू। तो कुल्लू को स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत यह अवार्ड मिला है और राष्ट्रीय गुणवत्ता और आश्वासन मानकों के अंतर्गत अच्छा काम करने के लिए ये पुरस्कार इन्हें दिया गया है। सीएमओ जो है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के वह डॉक्टर सुशील चंद्र शर्मा, जिन्हें भी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है।
Which police station has got the first place in the ranking of crime criminal tracking network? Crime criminal tracking network की रैंकिंग में किस पुलिस स्टेशन को प्रथम स्थान मिला है? तो ढली पुलिस स्टेशन शिमला को। ठीक है, ये जो केंद्र सरकार का एक बहुत ही महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है जिसमें कि ढली पुलिस स्टेशन शिमला को 21.47 पॉइंट्स मिले हैं। Himachal Pradesh crop diversification scheme is supported by which agency? Himachal Pradesh फसल विविधीकरण योजना किस एजेंसी द्वारा समर्थित है? तो वह है जाइका। इसकी फुल फॉर्म है जापान इंटरनेशनल कॉपरेशन एजेंसी। ठीक है, तो इसका मेन मोटिव क्या है? फसलों का विविधीकरण करना। पारंपरिक जो भी फसलें हैं उनके अलावा दूसरी फसलों को भी क्या किया जाए, बढ़ावा दिया जाए और किसानों को सिंचाई की सुविधा, सड़कें और टेक्निकल जो है प्रशिक्षण देना। Under the Himachal Health Care Scheme, up to how much free treatment is provided annually to the selected families? Himachal Health Care योजना के अंतर्गत चयनित परिवारों को प्रतिवर्ष कितने तक का निःशुल्क इलाज करवाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है पाँच लाख रुपए। ठीक है, जो भी आयुष्मान के अंतर्गत जो कवर्ड नहीं है लोग, ठीक है, उन लोगों को जो है इस हेल्थ केयर स्कीम में कवर कराया गया है। इसमें कोई आयु सीमा नहीं होती है और जो गरीबी रेखा से नीचे आने वाले लोग होते हैं उनसे कोई प्रीमियम भी इसमें नहीं लिया जाता है। It has been decided to include the chapter on road safety from which class in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में किस कक्षा से सड़क सुरक्षा का अध्याय शामिल करने का निर्णय लिया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा फ्रॉम सिक्स क्लास। छठी कक्षा से जो है सड़क सुरक्षा का अध्याय जो है शामिल करने का निर्णय लिया गया है। Which districts will host the Himachal Pradesh State Olympic Games? Himachal Pradesh राज्य ओलंपिक खेलों की मेजबानी किन दो जिलों द्वारा की जाएगी? तो ऊना और कांगड़ा जो है इसका राइट आंसर है। ये दोनों मिलकर क्या करेंगे? ओलंपिक खेलों की, राज्य ओलंपिक खेलों की मेजबानी करेंगे। Which state effectively implemented under Jal Hi Jeevan Mission? Jal Hi Jeevan Mission के अंतर्गत किस राज्य ने प्रभावी रूप से कार्यान्वयन किया है? तो इसका राइट आंसर है Himachal Pradesh, जिसमें कि Himachal Pradesh को 12 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता मिली है और जिसमें 10 जिले जो है इंक्लूड किए गए, दो को एक्सक्लूड ही रखा गया अभी तक। How many schools have been selected in Himachal Pradesh for Ayush Vatika campaign? Ayush Vatika campaign के लिए Himachal Pradesh में कितने स्कूलों का चयन किया गया है? तो 200 स्कूलों का चयन किया गया है। इसमें क्या किया जाएगा? मेडिसिनल गार्डन जो है वो एस्टेब्लिश किए जाएंगे 200 स्कूल्स के अंदर और जो भी औषधीय पौधे हैं उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। In which pass of Himachal Pradesh for the first time HRTC was successfully tested? Himachal Pradesh के किस दर्रे में पहली बार HRTC का सफल परीक्षण किया गया? तो इसका राइट आंसर है Shinkula. How many additional cylinders are given under the housewife facility? गृहिणी सुविधा के अंतर्गत कितने अतिरिक्त सिलेंडर दिए जाते हैं? तो राइट आंसर है दो। और Himachal Pradesh जो है देश का पहला धुआं रहित राज्य बना है। इसमें जो मुख्य भूमिका वो निभाई है वो है उज्ज्वला योजना ने और मुख्यमंत्री गृहिणी योजना ने। Baljeet Kaur who recently scaled Mount Everest belongs to which district of Himachal? Baljeet Kaur जिन्होंने हाल ही में माउंट एवरेस्ट फतह किया था, Himachal के कौन से जिले से संबंध रखती हैं? तो ये डिस्ट्रिक्ट सोलन से हैं, ठीक है, कंडाघाट तहसील से।
इनकी जो मेन बात रही है, इन्होंने एक महीने से कम समय में एवरेस्ट में चार ऊंची पर्वत चोटियों को फतेह किया है और ऐसा करने वाली ये पहली भारतीय पर्वतारोही हैं। Who has become the new chief justice of Himachal? Himachal के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो राइट आंसर है जस्टिस अमजद सैयद। ठीक है, ये जो है 21 जनवरी 2023 तक Himachal Pradesh हाई कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश के तौर पर अपनी सेवाएं देंगे। How many units of electricity are being given for free in Himachal? Himachal में कितनी यूनिट बिजली फ्री में दी जा रही है? तो इसका राइट आंसर होगा 125 units. What is the rank of IIT Mandi in the ranking of NIRF? NIRF की रैंकिंग में आईआईटी मंडी को कौन सा रैंक मिला है? तो थर्टी नाइन्थ रैंक मिला है। एनआईआरएफ की फुल फॉर्म है national institutional ranking framework. Which is the highest village India where hundred percent water has been delivered? Bharat का सबसे ऊंचाई पर स्थित कौन सा गांव है जहां पर शत प्रतिशत जल पहुंचाया गया है? तो इसका राइट आंसर है Tashigang. Where is Adi Shiv Dham established? Adi Shiv Dham कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये दारला पंचायत में स्थापित किया गया है। State excise department and drug prevention board has started a new campaign named. राज्य आबकारी विभाग एवं नशा निवारण बोर्ड ने एक नया अभियान शुरू किया है जिसका नाम है नशा नहीं जिंदगी चुनो। इस कैंपेन के अंडर जो है इन्होंने अभियान शुरू किया है। किसने? राज्य आबकारी विभाग एवं नशा निवारण बोर्ड ने। Which panchayat has got the first award for 2021 for doing the best work under the Atal Shresth Yojana? Atal Shresth Yojana के अंतर्गत बेहतरीन कार्य करने के लिए 2021 के लिए किस पंचायत को पहला पुरस्कार मिला है? तो इसका राइट आंसर है सोलन की अर्की पंचायत को। How many crore will be spent every year in Nari को नमन योजना? नारी को नमन योजना में हर साल कितने करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे? तो इसका राइट आंसर है 60 करोड़। नारी को नमन योजना जो है राज्य की महिलाओं के लिए शुरू की गई एक कल्याणकारी योजना है। इसमें इसका लाभ जो है महिलाओं को प्रदान किया जाएगा। इसके माध्यम से एचआरटीसी बसों में जो है यात्रा करने पर जो है बस किराए में राहत प्रदान की जाती है, ताकि जितनी भी पात्र महिला हैं उनको बसों में सुविधा मिल सके और आर्थिक तंगी की जो भी शिकार महिलाएं हैं उनको भी आराम से जो है वो सफ़र कर सकें। पीएम स्वनिधि योजना को सही तरीके से कार्यान्वित करने के लिए हिमालय और उत्तर पूर्वी राज्यों में किस राज्य को प्रथम स्थान मिला है? Which state has got the first place in Himalaya and north eastern state for implementing PM Svanidhi Yojana properly? तो Himachal Pradesh को जो है फर्स्ट इसमें प्लेस मिला है। Is the first women bus driver of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh की पहली महिला बस चालक कौन है? तो राइट आंसर है सीमा ठाकुर। ये पहली महिला है जो कि शिमला चंडीगढ़ रूट पे जो है फर्स्ट एचआरटीसी वुमेन ड्राइवर बनी है, इंटर स्टेट रूट में चलने वाली। What is the target of increasing the registration of electric vehicles by 2025? 2025 तक इलेक्ट्रिक वाहनों के पंजीकरण में कितने प्रतिशत की वृद्धि का लक्ष्य रखा गया है? तो 15%। नेक्स्ट क्वेश्चन है where is the Himachal Pradesh second flower market? Himachal Pradesh की दूसरी फूल मंडी है, तो इसका राइट आंसर होगा कहाँ है, कौन से जिले में है? ऊना।
Who has become the chairman of Himachal Pradesh Public Service Commission? Himachal Pradesh लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं रामेश्वर सिंह ठाकुर जी। नेक्स्ट है according to according to the states forest report how much area has increase in the last two years. राज्य की वन रिपोर्ट के अनुसार बीते दो सालों में कितने क्षेत्र का इजाफा हुआ है? तो वह 915 किलोमीटर स्क्वायर का। In which district the Guga Navami fair is celebrated which has recently been given the status of district level fair? Guga Navami मेला किस जिले में मनाया जाता है जिसे हाल ही में जिला स्तरीय मेले का दर्जा देने की बात की गई है? तो ये मनाया जाता है शिलाई में, जो कि है सिरमौर जिला में। इसे दिया गया है दर्जा किसका? जिला स्तरीय मेले का। In which place the medical device park is being built in Himachal? Medical device park को HIMACHAL में किस स्थान में बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है नालागढ़ में। जो केंद्र है उनके उर्वरक और जो रासायनिक विभाग है उन्होंने इसको शुरू किया है योजना को, जिसका नाम है प्रमोशन ऑफ मेडिकल डिवाइस। ठीक है, और इसमें क्या बनाया जाएगा? चिकित्सीय उपकरण बनाए जाएंगे और इसमें जो कंपनी सहयोग कर रही है वो है एक Israeli company. Under the Himachal Pradesh budget 22-23, Chief Minister Jairam Thakur announced to increase the member of Legislative Assembly Local Area Development Fund from the existing rupees 1.80 crore to how many rupees? Himachal Pradesh budget 2022-23 के तहत मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने विधानसभा सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास कोष को मौजूदा एक दशमलव आठ जीरो करोड़ रुपए से बढ़ाने की घोषणा की। तो कितना बढ़ाने की घोषणा की है? एक दशमलव आठ जीरो से दो करोड़ तक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently the ministry of education release the performance grading index of the districts, which district was placed in the best category? हाल ही में शिक्षा मंत्रालय ने जिलों के प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स को जारी किया है, उसमें किस जिले को उत्तम श्रेणी में रखा गया है? तो राइट आंसर है Mandi. How much reward was given to Kullu municipal council for excellent work under Atal Shreshtha Yojana? Atal Shreshtha Yojana में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए कुल्लू नगर परिषद को कितना इनाम दिया गया है? तो राइट आंसर होगा एक crore. Under the Himachal health care scheme up to how much free treatment is provided annually to the selected families? Himachal health care योजना के अंतर्गत चयनित परिवारों को प्रतिवर्ष कितने तक का निःशुल्क इलाज करवाया जाता है? तो राइट आंसर है पाँच लाख। तो इसमें जो है ऐसे लोग आते हैं इस वाली स्कीम में, हेल्थ केयर योजना में, जो कि आयुष्मान भारत के अंतर्गत नहीं है, ठीक है, और इनकी इसमें कोई भी आयु सीमा जो है वो निश्चित नहीं की गई है, और जो गरीबी रेखा से नीचे जो व्यक्ति आते हैं उनसे कोई प्रीमियम भी भरवाया नहीं जाता है। अगला क्वेश्चन है, which district of Himachal Pradesh has become the first by making 75 Amrit Sarovar first? सबसे पहले पचहत्तर अमृत सरोवर बना करके HIMACHAL प्रदेश का कौन सा जिला अव्वल बना है? तो इसका राइट आंसर है सिरमौर। सेकंड नंबर पे है मंडी और थर्ड है Chamba. Under the Beti Hai Anmol scheme how much assistance is given? Beti Hai Anmol योजना के अंतर्गत कितनी सहायता राशि दी जाती है? तो इक्कीस हज़ार जो है इसका सही आंसर है। तो इसमें क्या किया जाता है, जो बेटी का जब जन्म होता है तब से लेके स्नातक तक की जब पढ़ाई हो जाती है तो इसके लिए आर्थिक मदद देने के लिए HIMACHAL सरकार द्वारा जो है बेटी है अनमोल योजना जो है इसकी पहल की गई थी। ठीक है, केवल HIMACHAL प्रदेश का जो हो वो स्थायी निवासी जो होता है वही इस योजना का लाभ ले सकता है। इसके अंतर्गत जो है बेटी को जन्म से स्नातक की पढ़ाई हेतु छात्रवृत्ति जो होती है वो दी जाती है।
According to the 2011 census, what is the percentage of scheduled population in Himachal Pradesh? 2011 की जनगणना के अनुसार Himachal Pradesh में अनुसूचित जनसंख्या कितनी प्रतिशत है? तो ये है 25.19%। Utraula Holi road will reduce the distance between Kangra and which district? Utraula Holi सड़क बनने से कांगड़ा और किस जिले के बीच की दूरी कम हो जाएगी? तो हो जाएगी किसके बीच की दूरी? कांगड़ा और चंबा डिस्ट्रिक्ट की बीच की जो दूरी है वो कम हो जाएगी। ये वैसे अभी जो डिस्टेंस है वो 200 किलोमीटर के लगभग है, लेकिन जब ये सड़क बन जाएगी जो कि जलसुजोर से होकर बनेगी तो इसकी जो दूरी है वो घट के रह जाएगी 70 kilometre. When was the Atal Ashirwad Yojana launched? Atal Ashirwad Yojana का शुभारंभ कब किया गया था? तो ये किया गया था 16 फरवरी 2019 में। तो इस योजना में क्या फैसिलिटीज़ दी जाती हैं? जो भी न्यू बॉर्न चाइल्ड हैं उनको एज ए welcome kit जो है उनकी डेली की जो भी उनकी नीड्स होंगी उसके अकॉर्डिंग जो होता है वो सामान प्रोवाइड कराया जाता है। Which has become the first state in the country to achieve 100% target of first and second dose of COVID? Covid की पहली और दूसरी डोज का शत प्रतिशत लक्ष्य हासिल करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो इसका राइट आंसर होगा Himachal Pradesh. नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which district of Himachal is the green field airport being constructed? Himachal के किस जिले में ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे का निर्माण किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर है Mandi. Baddi Baroti Nalagarh area is being included in which national highway development project? Baddi Baroti वाला नालागढ़ क्षेत्र को किस राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना में शामिल किया जा रहा है? तो इसका आंसर सही है भारत माला। नेक्स्ट है, which is the first state in the country to make DNA database software? DNA database software को बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन है? Himachal Pradesh. Where was the second silk seed centre of Himachal Pradesh established? Himachal Pradesh का दूसरा रेशम बीज केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो राइट आंसर है Mandi. First ethno botanical park of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh का पहला एथनो बोटेनिकल पार्क कहाँ है? ऊना के बंगाना में। Where is the Himachal Pradesh second astroturf hockey ground being build? Himachal Pradesh का दूसरा एस्ट्रोटर्फ हॉकी मैदान कहाँ बनाया जा रहा है? तो राइट आंसर होगा Sirmaur. Red Cross Society has started a tree plantation drive, what is its name? Red Cross Society ने एक पौधारोपण अभियान शुरू किया है, उसका नाम क्या है? Hariyali Utsav. In which category Himachal has been placed in the ranking of states for 2021? 2021 की राज्यों की रैंकिंग में Himachal को किस श्रेणी में रखा गया है? तो एस्पायरिंग लीडर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to prevent drug addiction which app has been created to inform the police about the sale, smuggling and use of drugs without revealing your identity? नशे को रोकने के लिए बिना अपनी पहचान बताए मादक पदार्थों की बिक्री, तस्करी और उपयोग की सूचना पुलिस को बताने के लिए किस ऐप को बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ड्रग फ्री Himachal, जिसके जरिए जो है आप नशे को रोकने के लिए अपनी पहचान बताए बिना भी पुलिस को इन्फॉर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pathshala Ayush Vatika programme will start in how many schools of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के कितने विद्यालयों में पाठशाला आयुष वाटिका कार्यक्रम शुरू होगा? तो इसका राइट आंसर होगा 200। 200 स्कूलों में जो है औषधीय वाटिकाएं विकसित की जाएंगी और विद्यार्थियों को जो है इसके जरिए औषधीय पौधे जो है उन वितरित किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first state in the country where Prakritik Kheti Khushhal Kisan Yojana is being implemented through agriculture department. देश का पहला राज्य जहां पर कृषि विभाग के माध्यम से प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना को कार्यान्वित किया जा रहा है वो है Himachal Pradesh.
Rangrik where a two megawatt solar plant is being installed, it is in which district? Rangrik जहां दो मेगावाट का सोलर प्लांट लगाया जा रहा है किस जिले में है? तो इसका राइट, राइट आंसर होगा Lahaul Spiti. Who became the जज of Himachal Pradesh high court? Himachal Pradesh उच्च न्यायालय के न्यायाधीश कौन बने हैं? तो Satyen Vaidya. How much subsidy is provided to individual farmer under Mukhyamantri Khet Sanrakshan Yojana? मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना के तहत व्यक्तिगत किसान को कितनी सब्सिडी प्रदान की जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा 80%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year did the Himachal government started Nai Rahein Nai Manzil? ठीक है, HIMACHAL सरकार ने किस वर्ष नई राहें नई मंजिलें ये जो स्कीम है शुरू की है? तो 2018-19 में। A centre of excellence has been set up for skill enhancement of local youth. स्थानीय युवाओं के कौशल वृद्धि के लिए उत्कृष्ट उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया गया है। ये किया गया कहाँ पे? वाकना घाट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who recently got the ABYM Yoga Book of has been chosen as the brand ambassador of yoga in Himachal by Record Foundation. हाल ही में किसको ABYM Yoga Book of Record Foundation द्वारा HIMACHAL में योग का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है? तो इसका राइट आंसर है दिशा डोगरा। तो अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में हुई उच्च स्तरीय बैठक में HIMACHAL Pradesh सहित पांच राज्यों को एक हजार आठ सौ सतासी पॉइंट दो तीन करोड़ रुपए की अतिरिक्त केंद्रीय सहायता राशि मंजूर की गई है। इसमें से HIMACHAL को कितने रुपए, करोड़ रुपए मिलेंगे? तो इसका राइट आंसर होगा इक्कीस पॉइंट तीन सात करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under the Mukhyamantri Swavlamban Yojana how much investment subsidy has been made for women candidates and differently abled applicants? मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना के तहत महिला अभ्यर्थियों एवं दिव्यांग आवेदकों के लिए निवेश सब्सिडी कितनी कर दी गई है? तो इसका राइट आंसर है पैंतीस percent. Which city council of Himachal Pradesh has got Swachh Bharat 5 star under garbage free city declared across the country under the mission has been done? Himachal Pradesh के किस नगर परिषद को स्वच्छ भारत मिशन के तहत पूरे देश भर में 5 star under garbage free city घोषित किया गया है? तो राइट आंसर है सुंदरनगर, जो कि कहाँ आता है? मंडी डिस्ट्रिक्ट में। Recently in which state the country's first snow marathon going to happen? हाल ही में किस राज्य में देश की पहली स्नो मैराथन होने जा रही है? तो राइट आंसर है HIMACHAL Pradesh के सिसु में। Prasad scheme which was in news recently was launched under which union ministry? Prasad योजना जो हाल ही में खबरों में थी किस केंद्रीय मंत्रालय के तहत शुरू की गई? Ministry of tourism. Where will two new cyber police station be built in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में कहाँ पर दो नए साइबर पुलिस थाने बनाए जाएंगे? तो राइट आंसर है Mandi and Dharamshala. The central government has built the country's first rolling crash barrier. Where is the trial done? केंद्र सरकार ने देश के पहले रोलिंग क्रैश बैरियर का ट्रायल कहाँ पर किया है? तो कहाँ किया है? नाहन में। Where was the first multi country rain harvesting dam of Himachal built? Himachal का पहला बहुदेशीय वर्षा संचयन बांध कहाँ बनाया गया है? तो बनाया गया है ऊना में। Recently president police medal for Sanjay Gautam found from which place of the state are they related? हाल ही में संजय गौतम को राष्ट्रपति पुलिस पदक मिला, इनका संबंध प्रदेश के किस स्थान से है? तो ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? ना। HIMACHAL में पर्यटन विकास को बढ़ावा देने के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक से कितने करोड़ के बड़े प्रोजेक्ट से कई शहरों की सूरत संवरेगी? तो इसका राइट आंसर होगा 2906 करोड़।
Recently when did the World Bank delegation visit the state? हाल ही में विश्व बैंक के प्रतिनिधिमंडल ने कब प्रदेश का दौरा किया है? तो इसका राइट आंसर होगा मार्च 2022 में। Since when in Himachal Pradesh also the children of 12 to 14 years be vaccinated? Himachal Pradesh में भी कब से 12 से 14 वर्ष के बच्चों को वैक्सीन का टीका लगाया गया? तो ये लगाया गया था मार्च से। मार्च में जो है इसकी शुरुआत की गई थी। Under PMGSY, the list of uh, 30 best performing districts at the national level during the year 21-22 has been released. How many districts of Himachal Pradesh have made place in this, this list? PMGSY के तहत वर्ष 2021-22 के दौरान राष्ट्रीय स्तर पर सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले 30 जिलों की सूची जारी की गई है। इस सूची में हिमाचल प्रदेश के कितने जिलों ने जगह बनाई है? तो 4 जिलों ने जगह बनाई है, मंडी, कांगड़ा, चंबा और शिमला ने। Recently, Gurhans Singh 30 of Union Public Service Commission received President's Gold for Best Officer Training in the training of IFS. To which part of the state do they belong? हाल ही में गुरहर्ष सिंह ने संघ लोक सेवा आयोग के आईएफएस के प्रशिक्षण में बेस्ट अधिकारी ट्रेनिंग के लिए राष्ट्रपति गोल्ड मेडल हासिल किया है। इनका संबंध प्रदेश के किस स्थान से है? तो ये कुल्लू स्थान से संबंध रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to organise the mushroom growers of the state where will the first farmer producer organisation of state be formed? प्रदेश के खुम्ब उत्पादकों को संगठित करने के लिए प्रदेश का पहला कृषक उत्पादक संगठन कहाँ गठित होगा? तो ये गठित होगा। क्वेश्चन है, recently in which district the first grand hitech martyr memorial of Himachal Pradesh has been prepared with public cooperation under the campaign एक ईंट शहीद के नाम। हाल ही में किस जिले में एक ईंट शहीद के नाम अभियान के तहत जन सहयोग से हिमाचल प्रदेश का पहला भव्य हाईटेक शहीद स्मारक बनकर तैयार हो गया है? तो राइट आंसर होगा Bilaspur. E NAM Mandi in Solan for doing the best work, what is the position achieved in mandis across the country? Solan स्थित ईनाम मंडी बेहतरीन कार्य करने के लिए देश भर की मंडियों में कौन सा स्थान हासिल किया है? तो पहला स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट है Deen Dayal Upadhyay in panchayat empowerment, which district of Himachal Pradesh will get the first prize in the state? Deen Dayal Upadhyay panchayat सशक्तिकरण में हिमाचल प्रदेश के किस जिला को प्रदेश में पहला पुरस्कार मिलेगा? तो राइट आंसर होगा Una. Recently, the General Administration of the state government has notification to nominate whom for Himachal Gaurav Award. हाल ही में प्रदेश सरकार के सामान्य प्रशासन ने किसको हिमाचल गौरव पुरस्कार के लिए नामित करने की अधिसूचना जारी की है? तो इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट है विद्यानंद सरेख जी और दूसरे हैं बाबा इकबाल सिंह जी। आफ्टर दैट इनको जो है ये दिया जाएगा। Which state government has recently announced to start Gita Sar syllabus in Hindi and Sanskrit textbook from class 9 to 12 in the government schools? हाल ही में किस राज्य ने सरकारी स्कूलों में कक्षा 9 से 12वीं तक की हिंदी एवं संस्कृत पुस्तक में गीता सार पाठ्यक्रम शामिल करने की घोषणा की है? तो Himachal Pradesh is the right answer. Last है where state's first biodiversity park setup, राज्य का पहला जैव विविधता पार्क कहाँ स्थापित किया गया? तो राइट आंसर है Mandi. Thank you so much.